हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं क्लास टेन व क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थियों के लिए aalekhan पर आधारित बहुत विकल्पी प्रश्न जो है लेकर आया हूं। ये प्रश्न जो है Board Exam की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस वजह से आप इन्हें अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और ख़ासकर जो दस के विद्यार्थी हैं उनका बीस नंबर का जो है बहुविकल्पी प्रश्नों में कला का जो है आपको बहुविकल्पी प्रश्न देखने को मिलेगा। इस वजह से आप जो है इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और इसमें जो मैंने आपको हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट कराए हैं उन्हें अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन इनमें से देखने को मिले तो आसानी से आप जो है सॉल्व कर सके और इनमें से सारे क्वेश्चन आपके मैच कर जाएंगे, इसलिए आप वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं एक एक करके सारे प्रश्नों को और उनके उत्तर को। तो पहला क्वेश्चन है, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? तो इसमें जो है आपका घ वाला ऑप्शन जो है वह सही है, आठ रंग। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इसका जो सही उत्तर है आप लोग को भी पता है, बहुत सरल है, सात होते हैं। ठीक है, इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जल्दी जल्दी मैं आपको क्वेश्चन बता दे रहा हूँ क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है, काफ़ी टाइम लगेगा। तो आपका तीसरा क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका चार विकल्प है, तो सही विकल्प जो है आपका तीन है। ठीक है, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो चौथा क्वेश्चन है, रंगों की नवीन पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? तो देखिए आपको लग रहा है कि आसानी से आ जाएगा क्योंकि इस यहाँ पर देखिए नवीन पद्धति के अनुसार कह रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका जो है चार जो है वह सही ऑप्शन है। ठीक है, चार। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पाँचवा है आपका, नवीन रंग पद्धति के अनुसंधानकर्ता कौन थे? तो नवीन रंग पद्धति के अनुसंधानकर्ता कौन थे आपको बताना है। तो इसमें जो है आपके ओस्टवाल्ड जो है वह सही है। ठीक है, ओस्टवाल्ड ये आपका सही है। इसके बाद आपका छठा क्वेश्चन है, इनमें से शीतल रंग कौन सा है? तो शीतल रंग इनमें से कौन सा है तो आपको बताना है। तो इसमें हरा जो है वह सही विकल्प है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। तो कह रहा है कि उष्ण रंग कितने होते हैं? तो उष्ण रंग बताना है कितने होते हैं, तो आपके जो उष्ण रंग चार होते हैं। इसके बाद आपका कह रहा है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं? तो तटस्थ रंग जो है वो आपके कितने होते हैं? ये आपके दो होते हैं। तो आप टिक जो है मैं लगा दे रहा हूँ, आप लोग अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो नौवां है वह है, द्वितीयक रंग कितने होते हैं? तो द्वितीयक रंग कितने होते हैं? तो ये आपके चार होते हैं। ठीक, इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर टेन है, खनिज रंग कौन सा है? तो खनिज रंग आपका जो है एक्रीलिक है, एक्रीलिक है।
इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, रेखाएँ कितने प्रकार की होती है? तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, रेखाएँ आपकी दो प्रकार की होती हैं। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से गर्म रंग कौन सा है? तो गर्म रंग कौन सा है? तो सबको पता है कि बहुत आसान है, लाल रंग, ठीक। इसके बाद आपका अगला जो क्वेश्चन है वह है ठंडे प्रभाव वाला रंग कौन सा है? तो ठंडे प्रभाव वाला जो रंग है वह आपका नीला है। कौन सा है? नीला है, ठीक। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो करा कि तत् आपका जो क्वेश्चन नंबर चौदह है, करा कि तटस्थ रंग कौन से हैं? तो इसमें आप चार ऑप्शन देख सकते हैं। तो इसमें जो आपका पहला ऑप्शन है सफ़ेद काला यही है, ठीक है, यही तटस्थ आपके रंग हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह करा है कि निम्नलिखित में से द्वितीयक रंग कौन सा है? तो द्वितीयक रंग आपका जो है इसमें कौन सा है आपको यह बताना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो द्वितीयक रंग इसमें जो है आपका नारंगी है। कौन सा है? नारंगी। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर सोलह है, लाल रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वह नारंगी हो जाए? यहाँ पर छोटा सा लिखा है वह नारंगी हो जाए, ठीक है। तो कौन सा रंग मिलाया जाए? तो पीला। कौन सा? पीला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से कौन सा इंद्रधनुष का रंग नहीं है? तो कौन सा इसमें इंद्रधनुष का रंग नहीं है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, भूरा, ठीक। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, नीले रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वह बैगनी हो जाए? क्या हो जाए? बैगनी हो जाए। कौन सा रंग मिलाया जाए? तो लाल रंग, ठीक। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है, कौन सी पेंसिल से बनाई रेखा अधिक काली होगी? कौन सी पेंसिल से बनाई रेखा अधिक काली होगी? तो two B, two B pencil, ठीक है। तो ये आपका उत्तर जो है करेक्ट है। इसके बाद का आपका जो बीसवां क्वेश्चन है वह है आसमानी का विरोधी रंग कौन सा है? तो आसमानी का विरोधी रंग कौन सा है? नारंगी। कौन सा है? नारंगी है, ठीक। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, लाल का विरोधी रंग कौन सा है? तो लाल का विरोधी रंग समुद्री हरा है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो बाईस है वह है लाल रंग से कौन सा प्रभाव प्रकट होता है? तो लाल रंग से जो है प्रेम, युद्ध और खतरा, यह जो है प्रभाव प्रकट होता है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है बैगनी रंग से कौन सा भाव प्रकट होता है? तो आमोद प्रमोद का भाव जो है प्रकट होता है। तो इसके आगे मैं और बढ़ूँ तो उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, यदि आप Class 10 के इंग्लिश का सारा जो नोट्स है पीडीएफ के रूप में प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे telegram channel को विजिट कीजिएगा। वहाँ पर मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है कि कैसे आप फ्री में जो है Class 10 के लिए English prose poetry supplementary letter writing article इन सब का जो है नोट पीडीएफ के रूप में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस है, अच्छे aalekhan के कितने गुण या सिद्धांत होते हैं? तो अच्छे aalekhan के कुल पाँच पाँच गुण या सिद्धांत होते हैं। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां जो क्वेश्चन है, कह रहा है कि शांति का प्रतीक कौन सा रंग है? तो शांति का प्रतीक जो है सफ़ेद रंग होता है, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो छब्बीस है, वीरता का प्रतीक रंग कौन सा है? तो वीरता का जो प्रतीक रंग है वह आपका नारंगी है। कौन सा है? नारंगी। इसका बाद रंग संगति कितने प्रकार की होती है? तो रंग संगति आपकी छह प्रकार की होती है। अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, नारंगी का समीपस्थ रंग कौन सा है? तो नारंगी का समीपस्थ रंग जो होता है आपका, वह होता है आपका पीला। कौन सा होता है? पीला। तो यहाँ पर मैं पीला पे टिक कर देता हूँ, आप लोग समझ जाइएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, आदर्श रंग कितने होते हैं? तो आदर्श रंग जो होते हैं आपके कितने होते हैं? कुल आठ होते हैं। कितने होते हैं? आठ। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर तीस है, हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो कौन सा प्रभाव डालता है ये आपको बताना है। हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो ठंडा प्रभाव डालता है। यहाँ पर हमारा जो है ठंडा सही है। इसके बाद आपका कौन सा आकार aalekhan के लिए उपयुक्त होता है? तो कौन सा आकार aalekhan के लिए उपयुक्त होता है? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है ये सभी। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, चारकोल क्या है? तो चारकोल क्या आपको बताना है। तो यह एक आपका जो है ग्रेफाइट है। क्या है? ग्रेफाइट है यह। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो तैंतीस वह है, एक aalekhan में साधारणतः किस प्रकार के रंगों का प्रयोग होना चाहिए? तो इसमें आपका जो सही आंसर यानी सही विकल्प है वह है हल्के आकर्षक रंग, ठीक। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस है, aalekhan का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो उसे पूर्णतया प्रदान करता है, तो संपूर्णता प्रदान करता है। aalekhan का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो उसे संपूर्णता प्रदान करता है, तो कौन सा ऑप्शन सही है? यह है आपका लयात्मक सुंदर रेखाएं, ठीक, ये आपका सही है। इसके बाद किनारी का aalekhan किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो किनारी का aalekhan किसके लिए प्रयोग किया जाता है? यहाँ चार विकल्प है, सही विकल्प आपको चुनना है। तो इसमें जो है साड़ी के किनारे के लिए, ठीक है, ये आपका सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, चित्रकला में कितने मा-, कितने माध्यम रंग के प्रयोग होते हैं? तो चित्रकला में कितने माध्यम रंग प्रयोग होते हैं, तो ये आपको बताना है। इसमें आपका जो सही ऑप्शन है वह है आपके, आपका कौन सा ऑप्शन? दो, ठीक। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो कह रहा है कि फर्श के मध्य को सजाने के लिए सामान्यतः कौन सी इकाई प्रयोग करते हैं? तो कौन सी इकाई प्रयोग करते हैं? फूल, पत्तियां तथा कलियां।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, रंग माध्यमों में सबसे पारदर्शी कौन है या कौन होता है? तो इसमें जो है आपका वाटर कलर जो है यह सही है, वाटर कलर। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज़ उपयुक्त होता है? तो यहाँ पर जो है आपका हार्टमैन जो है यह आपका जो है सही है, ठीक है। तो हार्टमैन आपका जो यहाँ पर है वह सही है, यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसमें आधा वह भी रहेगा, वह थोड़ा सा मिस हो गया है। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन नंबर चालीस है वह है प्राइमरी रंग कौन से हैं? तो लाल, नीला, पीला, लाल, नीला, पीला, अर्थात आपका ग वाला ऑप्शन जो है वह सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, aalekhan कितने प्रकार का होता है? तो aalekhan आपका जो है चार प्रकार का होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस की तरफ। तो किसी प्राकृतिक aalekhan को किस प्रकार आकर्षण बनाएंगे? किस प्रकार आकर्षण बनाएंगे? पत्तियों द्वारा। किसके द्वारा? पत्तियों द्वारा। इसके बाद प्रसन्न और समृद्धि का रंग कौन सा है? तो प्रसन्नता और समृद्धि का रंग कौन सा है? तो इसमें जो है आपका हरा जो है वह सही है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर चौवालीस, रंगों के कितने गुण होते हैं? तो रंगों के तीन गुण होते हैं। कितने गुण होते हैं? तीन गुण होते हैं, ये आपका सही है। तो जितने भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दे और जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ आप लोग जो है बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर हो सकेगा तो मैं आपको ये जो है पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप अच्छे से जो है पढ़ सकें, ठीक है। नहीं तो आप वीडियो के माध्यम से देख लेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको आंसर बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आपका जो है रंगों के कितने गुण होते हैं? तो रंगों के आपके कितने गुण होते हैं? तीन गुण होते हैं। और telegram channel को जाकर आप लोग विजिट कीजिएगा, वहाँ पर मैं जो है आप लोगों के लिए बताया हूँ कि किस तरह से आप इंग्लिश प्रोज पोएट्री सप्लीमेंट्री के नोट्स पीडीएफ के रूप में डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन है पैंतालीस है, चित्रण की दृष्टि से aalekhan कितने प्रकार के होते हैं? तो चित्रण की दृष्टि से aalekhan जो है चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। इसके बाद वस्त्र पर डिजाइन करना किस माध्यम से ठीक होगा? किस माध्यम से ठीक होगा? तो आपका इसमें शायद हमें लग रहा है एक्रीलिक, एक्रीलिक रंग, ठीक है, यही सही ऑप्शन है। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, किस नंबर की तूलिका से सबसे पहली यानी सबसे पतली रेखा अच्छी बनेगी? यानी किस नंबर की तूलिका से सबसे पतली रेखा अच्छी बनेगी, किस नंबर से? तो यहाँ पर एक नंबर का जो है वह सही है, ठीक है। किस नंबर की तूलिका से? तो एक नंबर की तूलिका से।
इसके बाद लाल का पूरक रंग कौन सा है? तो लाल का पूरक रंग जो होता है आपका होता है हरा, तो यहाँ पर हरा आपका जो है सही है। ठीक, अगला है क्वेश्चन, इनमें से कौन सा रंग उदासीन, इनमें से कौन सा रंग उदासीन रंग है? तो इसमें जो है आपका काला रंग जो है उदासीन होता है। कौन सा? काला, इस पर टिक कर देते हैं। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर पचास है, आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? तो यह आपको बताना है एक निश्चित आकार देने के लिए, यही आपका सही ऑप्शन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, आलेखन का सर्वप्रथम सर्वप्रथम महत्व क्या है? तो यह है वस्तु को आकर्षण बनाना। क्या करना? वस्तु को आकर्षण बनाना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बावन है आपका, डिजाइन को आलेखन कहते हैं क्योंकि, क्योंकि इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? क्योंकि वह सुंदर होता है, यह आपका जो है घ वाला ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर तिरपन है आपका, ज्यामिति डिजाइन का अधिकतर प्रयोग मिलता है, तो किसमें मिलता है आपको यह बताना है। तो बौद्ध अलंकरणों में, यह आपका जो है सही है। इसके बाद महाभारत में किस चित्रकार का नाम आता है? तो बहुत ही सरल है और आप लोगों ने देखा भी होगा महाभारत में, सुना भी होगा। तो इसमें जो है आपका सहदेव जो है वह सही है। कौन सही है? सहदेव। इसके बाद पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? तो पेस्टल रंग धुंधले होते हैं। कैसे होते हैं? धुंधले रहते होते हैं। इसके बाद आपका समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? तो सबको पता है कि समकोण त्रिभुज जो है नब्बे अंश का होता है, यह वाला आपका सही है। इसके बाद आपका जो है रेखा क्या है, रेखा क्या है ये आपको बताना है। तो बहुत ही सरल यह भी है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, भारत में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया जाता है? तो यह आपका आजमगढ़ में पाया जाता है। ठीक है, इसके बाद आपका अजंता गुफा किस अजंता गुफा मंदिर किस राज्य में है? यह भी बहुत सरल क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है। तो अजंता गुफा मंदिर आपका जो है महाराष्ट्र में है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अजंता की किस गुफा मंदिर के मंडप की छत पर सर्वश्रेष्ठ आलेखन प्राप्त होता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार विकल्प है। तो गुहा संख्या आपका जो दूसरा है वह सही है। ठीक, अब इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर इकसठ है, दो शोकाकुल नारी भीतरी चित्र कहाँ अंकित है? तो यहाँ पर जो है बाघ में जो है वह सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो है बासठ शुरू होता है, करें कि भारतीय चित्रकला में मानव आकृति का आदर्श प्रमाण क्या है? तो आदर्श प्रमाण क्या है आपको ये बताना है। चार विकल्प यहाँ देख सकते हैं आप। तो इसमें जो है आपका कौन सा विकल्प सही है यही आपको बताना है। और इसमें जो है 208 अंगुल जो है वह सही ऑप्शन है।
इसके बाद आपका है मोनो कलर योजना किसे कहते हैं? तो मोनो कलर योजना किसे कहते हैं? एक रंग योजना को। ठीक है, अब मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है और वीडियो काफ़ी लंबा चला जाएगा, तो आप लोग जो है वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, हो सके तो इसे जो है रोक रोक कर देख लीजिएगा ताकि अच्छे से समझ जाएँ। इसके बाद कार्ले भित्ति चित्र किस राज्य से संबंधित है? तो किस राज्य से? महाराष्ट्र से। इसके बाद हमारा जो क्वेश्चन नंबर पैंसठ है वह है तनखस कुंडलिनी चित्र किस क्षेत्र में है? तो किस क्षेत्र में है? लद्दाख में। कहाँ पर? लद्दाख में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो कह रहा है कि निम्न में से कौन सा राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो गुलेर जो है वह नहीं है, यही आपका सही ऑप्शन है। इसके बाद किसके शासनकाल में हम जानामा का नामांक का चित्रांकन हुआ? किसके शासनकाल में हम जानामा का चित्रांकन हुआ? तो किसके? तो यहाँ पर अकबर जो है आपका सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, राजा रवि वर्मा के चित्र का बड़ा संग्रह कहाँ है? तो यह चित्र आर्ट गैलरी त्रिवेंद्रम में है। ठीक है, यह वाला सही ऑप्शन है। इसके बाद आपका जो है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, खजुराहो का विख्यात मंदिर किस प्रांत में है? तो इसका जो है मध्य प्रदेश जो है वह सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो है बादामी गुफा कहाँ पाई जाती है? तो यह रायगढ़ में पाई जाती है। कहाँ पर? रायगढ़ में। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, उस भूतपूर्व प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो चित्रकार भी था। तो चंद्रशेखर, देख सकते हैं इसमें कई सारा ऑप्शन है, आपको चार दिखाई दे रहा है, चंद्रशेखर, नरसिम्हा राव, बीपी सिंह और आई के गुजराल। तो इसमें जो है आपका बीपी सिंह जो है वह सही है। ठीक है, इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, चित्रकला किस श्रेणी में आती है? तो श्रव्य, दृश्य श्रव्य, दृश्य, इनमें से कोई नहीं, तो इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इसके बाद आपका अगला जो क्वेश्चन है वह है बोधिसत्व ब्रज प्राणी चित्रण किस शैली के अंतर्गत आता है? तो यह आपका जो है अजंता के अंतर्गत आता है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो चौहत्तर है वह है चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए होता है? क्या दर्शाने के लिए होता है? तो यह आपका घनत्व गहराई। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तैल चित्रण में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? तैल चित्रण में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? तो तारपीन का तेल, ये वाला आपका बी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद यूरोपीय चित्रण पद्धति पर धार्मिक चित्र सर्वप्रथम किस भारतीय चित्रकार ने बनाए? तो किसने बनाए सर्वप्रथम? ट्रावनकोर के राजा रवि वर्मा ने। ठीक है, ये आपका सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो सतहत्तर है वह है छाया और प्रकाश की चित्र में क्या भूमिका है? तो चित्र को उभारना, क्या है इसका भूमिका? चित्र को उभारना, यही सही है।
इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठहत्तर की तरफ। तो कह रहा है कि हरियाली का प्रतीक कौन सा रंग है? तो बहुत ही सरल है, यह आपका जो है हरा है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, निराशा और दुख का प्रतीक रंग कौन सा है? तो यह आपका नीला है। ठीक, इसके बाद मरती राजकुमारी का प्रसिद्ध चित्र अजंता की किस गुफा में चित्रित है? तो किस गुफा में चित्रित है आपको यह बताना है। तो यह सोलहवीं गुफा में। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, कला किस भाषा का शब्द है? हिंदी, अरबी, संस्कृत, उर्दू। तो इसमें जो है आपका संस्कृत सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, वर्ण किसका गुण है? तो वर्ण किसका गुण है ये आपको बताना है। ठीक है, तो यह आपको साफ साफ नजर आ रहा है कि प्रकाश का गुण है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर तिरासी है, अजंता की गुफा में सर्वश्रेष्ठ aalekhan कहाँ बने हैं? तो कहाँ बने हैं? गुफा नंबर दो में। इसके बाद अजंता में कितनी गुफाएं हैं? अजंता में कुल जो है आपकी तीस गुफाएं हैं। कितनी गुफाएं हैं? तीस। आगे आपका क्वेश्चन नंबर पचासी है, पहाड़ी चित्रकला के संस्थापक कौन थे? तो संसार चंद्र थे। कौन थे? संसार चंद्र। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर छियासी है, टिंट किस रंग के मिलने से बनता है? तो टिंट किस रंग के मिलने से बनता है? तो यह आपका सफ़ेद, ये आपका सही है। इसके बाद सफ़ेद और काला रंग मिलने से कौन सा रंग तैयार होता है? तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वह है ग्रे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी कहाँ है? तो यह आपका जो सही ऑप्शन है वह है लखनऊ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, मार विजय भित्ति चित्र अजंता की कौन सी गुफा में है? तो अजंता की कौन सी गुफा में? गुफा नंबर वन। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर तीस है, मुगल चित्रकला में प्रसिद्ध पशु पक्षी चित्रकार कौन था? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मंसूर। कौन था? मंसूर। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, चित्रकार निहाल चंद्र किस चित्रण शैली से संबंधित थे? तो इसमें जो है आपका किशनगढ़ यह वाला जो है आपका सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो बावन पे है वह देख सकते हैं। आपका करा कि अब्दुर्रहम चुगतई निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? नाम थोड़ा सा अटपटा है और थोड़ा डिफिकल्ट है तो आप लोग थोड़ा समझ लीजिएगा। तो बंगाल चित्रकला शैली। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, बंगाल चित्रण शैली के प्रमुख चित्रकार कौन थे? तो आनंद कुमार घोष थे।
इसके बाद कौन सी कला रूपप्रद नहीं है? तो कौन सी कला? तो वास्तुकला। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो पंचानवे, निम्नलिखित चार रंगों में से सबसे अच्छी रंग संगति कौन सी है? तो इसमें देख सकते हैं चार विकल्प है, सही बताना है आपको। तो सहयोगी रंग संगति जो है यही सही ऑप्शन है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर छियानवे है, प्रथम ग्रेफाइट पेंसिल बनी किस सन में बनी आपको बताना है, तो सोलह सौ बासठ ईस्वी में। तो स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को जो है लाइक करें, और जैसा कि काफ़ी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन हैं तो आप अगर अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से जो है समझ में आ जाएगा कि कोई भी क्वेश्चन रहेगा आप पेपर में आसानी से समझ जाएंगे। इसके बाद इसमें आपका क्वेश्चन नंबर सत्तावन पे है, कौन सा तत्व संटक नहीं है? तो ये आपको बताना है। तो इसमें जो है आपका संतुलन सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे है, किस रंग की कंपन गति सबसे अधिक है? किस रंग की? तो बैगनी। किसकी? बैगनी की। इसके बाद आपका रंगत के हल्केपन तथा गहरेपन को क्या कहते हैं आपको बताना है। तो इसे जो है तान, संघनता, मान, यह सभी उपयुक्त तीनों, ठीक है, यह सभी सही है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो हंड्रेड है वह है कोणीय रेखाएं प्रकट करती हैं, तो व्याकुलता का भाव प्रकट करती हैं। क्या भाव करती है? व्याकुलता का, यह सही है। तो यह थे हंड्रेड क्वेश्चन जिसे मैंने आपको शो किया विद आंसर के साथ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहले आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.